Hello friends, welcome to my YouTube channel. ITBP head constable ministerial का फिजिकल का एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है। जो भी कैंडिडेट अभी तक डाउनलोड नहीं किए हैं तो प्लीज़ जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के लिए आप लोग को नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से आप लोग लॉगिन करके अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लीजिएगा। तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे itbp head constable ministerial के फिजिकल के बारे में, क्योंकि आप लोग को लग रहा है कि हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल में फिजिकल नहीं होता है। जैसे कि आपका BSF head constable ministerial और CISF head constable ministerial में केवल आपका जो है हाइट, वेट और चेस्ट मेजरमेंट हुआ और साथ में साथ डॉक्यूमेंटेशन हुआ था। लेकिन itbp head constable ministerial में आपका केवल हाइट, वेट, चेस्ट मेजरमेंट होने वाला नहीं है, आपका जो है इसमें running, high jump, long jump भी होने वाले हैं। तो इसके बारे में फुल डिटेल से आप लोग को इस वीडियो में बताने वाले हैं, क्योंकि हम इसका फिजिकल दे चुके हैं तो इसके बारे में आप लोग को हमसे बेटर जो है कोई नहीं बता सकता है। तो इसलिए आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आप लोग को फिजिकल में बेनिफिट होने वाला है ये वीडियो देखकर आप लोग जाइएगा तो ठीक। कोई प्रॉब्लम हो तो आप लोग हमारे Telegram Group में ज्वाइन हो सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर इस वीडियो में जो हम बात बताएंगे अगर समझ में नहीं आए, कोई डाउट रह जाए थोड़ा सा भी, तो आप लोग हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर आप लोग Telegram Group में ज्वाइन हो जाइएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग जाकर ज्वाइन होकर आप लोग हमसे पूछ सकते हैं। चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग एंट्री के बारे में बात करेंगे कि आप लोग का जो है एंट्री कितने बजे से आप लोग का होने लगता है। एंट्री की बात करें तो आपका जो है जब आप लोग एडमिट कार्ड में देखिएगा तो आपको जो है टाइम दिया होगा छः बजे, सुबह छः बजे आपका एंट्री का टाइम दिया होगा। और आप लोग को फिर से बता दें, आप लोग खुद एडमिट कार्ड पर ही जाकर देख सकते हैं कि आपके एडमिट कार्ड पर लिखा होगा PET PST, PET PST यानी कि दोनों आपका होने वाला है, केवल आपका जो है पीएसटी नहीं वाला, दोनों होने वाला है। पीईटी और पीएसटी यानी कि हाइट वेट चेस्ट भी मेजरमेंट होगा, साथ में साथ रनिंग भी और हाई जंप लॉन्ग जंप भी होने वाला है। कितना क्या क्या होने वाला है सभी के बारे में आप लोग को डिटेल से बताने वाले हैं। सबसे पहले एंट्री की बात करें तो एंट्री जो है आपका छः बजे टाइमिंग लिखा गया है, तो पाँच साढ़े पाँच बजे से जो है ना आपका एंट्री कराया जाने लगेगा। ठीक, तो गेट पर आपसे क्या क्या डॉक्यूमेंट मांगे जाएंगे वो आप लोग सुन लीजिएगा। अगर आपके पास ये सारे डॉक्यूमेंट नहीं होंगे तो आपको गेट पर से ही भगा दिया जाएगा। देखिए, सबसे पहले जो आपका डॉक्यूमेंट होना चाहिए वो है आपका एडमिट कार्ड। एडमिट कार्ड तो आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है। एडमिट कार्ड, एडमिट कार्ड के साथ साथ आपको जो है एप्लीकेशन फॉर्म, एप्लीकेशन फॉर्म बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोग के लिए। तो एप्लीकेशन फॉर्म जो भी नहीं लेकर जाइएगा वहाँ पर आप लोग, तो गेट पर से ही आपको जो है भगा दिया जाएगा, अंदर आपको एंट्री नहीं लिया जाएगा। तो एप्लीकेशन फॉर्म जब आप लोग फॉर्म फिलअप किए होंगे तो आप लोग को मिला ही होगा एप्लीकेशन फॉर्म। ठीक, एप्लीकेशन फॉर्म अगर आप लोग नहीं जानते होंगे कैसा होता है देखने में तो आप लोग हमको Telegram Group में भेजिएगा, हम आप लोग को बता देंगे किस तरह से भेज देंगे, देख लीजिएगा किस टाइप का होता है। नहीं तो आप लोग को मालूम ही होगा, जिनको नहीं मालूम होगा उनके लिए बोल रहे हैं। ठीक, तो एडमिट कार्ड, एप्लीकेशन फॉर्म और एक जो है आपके पास आइडेंटिटी प्रूफ, आधार कार्ड हो या फिर ड्राइविंग लाइसेंस हो, वोटर आईडी कार्ड या फिर टेंथ का मार्कशीट जो भी हो, बट आपका जो सभी चीज़ सेम होना चाहिए। आपके डेट ऑफ बर्थ, आपका नेम, फादर नेम, सभी जो है आपके डॉक आइडेंटिटी प्रूफ से मैच होना चाहिए। अगर आप लोग ओबीसी से हो, एससी से हैं, एसटी से हैं, तो आप लोग को जो है कास्ट सर्टिफिकेट लेके जाना पड़ेगा। ओबीसी के लिए जो है सेंट्रल का कास्ट सर्टिफिकेट लेके जाना पड़ेगा और एससी एसटी का जो है स्टेट वाला भी चल जाएगा, क्योंकि एससी एसटी का अगर आप लोग अगर आपका हाइट कम है तो आप हाइट और चेस्ट भी थोड़ा कम है तो आप लोग अगर एससी एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं एसटी वाले, तो आप लोग जो है अप, अपना कास्ट सर्टिफिकेट जरूर लेके जाइएगा। इसमें जो है आपको थोड़ा छूट जरूर मिलने वाला है। अगर आप लोग एस सी एस टी से डाले होंगे और आप लोग कास्ट सर्टिफिकेट नहीं लेके जाइएगा तो आप लोग को वहाँ से भगा दिया जाएगा, बोले बोलेगा कि आप लोग को लेकर आइए, या फिर आप लोग से जो है ना एप्लीकेशन भी लिखाया जा सकता है। कोई ऐसा नहीं है इशू कि ये लोग जो है आपको भगा ही देंगे, बाहर कर देंगे, ऐसा नहीं है। एप्लीकेशन भी आप लोग जो है लिख कर जो है ना वहाँ पर आप लोग बोल सकते हैं कि हाँ नेक्स्ट टाइम जमा कर सकते हैं। लेकिन ज़्यादा ज़्यादा आप लोग कोशिश कीजिएगा, अगर आपके पास है तो लेकर ज़रूर जाना है आपको, ठीक। फिर उसके बाद जब आप लोग एंट्री कीजिएगा तो आपका जो है बैच बनाया जाएगा। रनिंग के लिए आपका जो है बैच बनाया जाएगा। रनिंग के बैच में देखिए आप लोग का जो रनिंग का बैच बनाया जाएगा वो 40 से 50 बंदों का बैच बनाया जाता है। कितने? 40 से 50 बंदों का जो है बैच बनाया जाता है। बैच बनाने के बाद आप लोग को रनिंग के लिए ले जाया जाएगा। रनिंग पर ले जाने से पहले आपको जो है चेस्ट नंबर मिलेगा। क्या? चेस्ट नंबर हर एक कैंडिडेट को पहना दिया जाएगा। चेस्ट नंबर पहनाने के बाद सभी को लाइन बाय लाइन, अब यहाँ पर क्या होता है कि डायरेक्ट आपको रनिंग के लिए नहीं ले, ले जाया जाएगा। यहाँ पर जो है आपके पैर में चीप बांधा जाएगा। क्या? चीप। यहाँ पर आपके चीप वाले सिस्टम है, आगे बहुत डिटेल से बताने वाले हैं क्या क्या होगा, बस आप लोग वीडियो में देखते रहिए, ठीक। आपके पैर में जो है दोनों दोनों पैर में दोनों पैर में एक जो घड़ी आप लोग पहनते हैं ना उस टाइप का जो है आपके पैर में चीप बांधा जाएगा। वहाँ पर आप लोग चीप पैर में दोनों पैर में आपको बांध दिया जाएगा अच्छे तरीके से। उसके बाद जो है आपको चीप का जो है वेरिफिकेशन होगा आपके सिस्टम पर, वो सब चेक करेंगे सभी है कि नहीं, सही है, ठीक। चीप बांध दिया जाएगा आपके पैर में। चीप बांध देने के बाद फिर आपको जो है ट्रैक पर ले जाया जाएगा, ट्रैक जाएगा और वहाँ पर आप लोग को बताया जाएगा किस तरह से रनिंग करना है। देखिए सभी जगह का ग्राउंड जो है अलग-अलग होता है। अगर सभी जगह का ग्राउंड जो होता है अलग अलग होता है, कहीं चार चक्कर मारना होता है, कहीं दो चक्कर मारना होता है, कहीं पांच चक्कर मारना होता है। तो आप लोग क्या कीजिएगा, जो राउंड होता है ना चक्कर, इसका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग ध्यान जरूर रखिएगा, ठीक। तो जैसे कि जब आपके पैर में चीप बांधा जाएगा, वहाँ पर आप लोग को पचास बंदे होते हैं एक साथ, तो सभी बंदों को सभी बंदों को जो है ना लाइन बाय लाइन छोड़ा जाएगा, ठीक। जैसे कि यहाँ यहाँ दस दस बंदा है, फिर यहाँ इस तरह से लाइन लगा दिया जाएगा, ठीक। और ये लाइन बाय लाइन जो है सभी को छोड़ा जाएगा, सभी के पैर में चिप बने होंगे और यहाँ पर जो है आपके मैट लगे होते हैं, ठीक। इस मैट पर जो है आपको पैर रखना कंपलसरी है। अगर आपके इस मैट पर आप लोग पैर नहीं रखते हैं ना, तो आपका राउंड जब आप लोग मारिएगा, चक्कर लगाइएगा, तो आपका ये काउंट ही नहीं होगा।
ठीक। और यहाँ पर सबसे अच्छी बात यही है कि इसमें आपको टाइमिंग जो है फुल दिया जाता है। कितना, साढ़े सात मिनट जो है आपको टाइमिंग दिया जाता है 1600 मीटर का। और इसमें चिप वाला प्रोसेस का सबसे अच्छा यही होता है कि आपको इसमें टाइम का कोई है नहीं कि हाँ पहले रस्सी गिरा दिया जाता है। रस्सी वाला जो होता है ना कि जो रैली टाइप का होता है उसमें हाँ पहले टाइम से पहले आपको टाइम भी नहीं पता चलता है, लेकिन यहाँ पर जो है आपको चिप लगा होगा पैर में तो आपको टाइम मालूम चलेगा। जब आप लोग डिस्क्वालीफाई कीजिएगा या फिर जो भी पास करेगा तो आपको टाइमिंग दिखाई, देखिए आपका टाइमिंग इतना लगा था, ठीक, यही है। तो हम लोग क्या बात कर रहे थे कि यहाँ देखिए मैट जो लगा होता है, इसी मैट पर जैसे कि लाइन बाय लाइन सभी को छोड़ा जाएगा। और जब जब जैसे ही आप लोग जो है अपने मैट, इस मैट पर आप लोग पैर रखते हैं तब ही आपका टाइमिंग स्टार्ट होगा। तब तक इससे पहले आपका टाइमिंग स्टार्ट नहीं होगा। जब आप लोग मैट पर पैर रखिएगा ना तभी आपका टाइमिंग स्टार्ट होगा। ऐसा नहीं है कि पीछे वाले जो बंदे हैं उसका टाइमिंग इसी के अनुसार चलेगा। देखिए जो जैसे जैसे छोड़ा जाएगा उसका टाइमिंग स्टार्ट होगा। आगे वाला का कुछ और टाइमिंग है और आपका कुछ और टाइम और टाइमिंग रहेगा। तो आगे वाले से मतलब नहीं है कि हमसे जो है 100 मीटर आगे चला गया तो वो उसका टाइमिंग पहले होगा, नहीं। जो भी जो भी कैंडिडेट जब तक इस पैड जो मैट होता है इस पर पैर नहीं रखेंगे तब तक आपका जो है टाइमिंग स्टार्ट नहीं होगा। तो लाइन बाय लाइन जो है सभी कैंडिडेट को छोड़ा जाएगा और यहाँ जैसे ही पैर रखते हैं आपका टाइमिंग स्टार्ट हो जाएगा। अब कहीं कहीं ग्राउंड पर डिपेंड करता है, किसी किसी सेंटर पर जो है दो ही चक्कर हो 800 मीटर का, किसी किसी सेंटर पर चार चक्कर मारना हो 400 मीटर का चार चक्कर। तो अगर आपको आपके सेंटर पर चार चार सौ मीटर का अगर आपको चार चक्कर मारना है तो आपको ध्यान रखना है अपने चक्कर का। अगर आप लोग जो है तीन चक्कर मार दिए, तीन चक्कर मार दिए तब आपका रेस जो है इनकम्प्लीट होगा। क्या तीन चक्कर मार दिए तो आपका रेस जो है इनकम्प्लीट होगा। ना ही आपको ज़्यादा मारना है ना ही कम मारना है। ज़्यादा मार, अगर आप चार चक्कर आपको बोला जा रहा है तो आप लोग चार चक्कर ही मारना है, ठीक, चार चक्कर ही आपका काउंट होगा, ठीक। अगर आपको वहाँ 800 मीटर का ग्राउंड है तो दो चक्कर बनाया जाएगा, ठीक। तो जितना चक्कर है आप लोग चक्कर याद रखना है कि हाँ हमको जो है चार चक्कर मारना है तो चार चक्कर ही मारना है। ये ना कि आपको लगे कि हाँ हम जो है चार चक्कर मार दिए, मारे हैं आप तीन ही चक्कर, तब जो है आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा, ठीक। वहाँ पर सभी कैमरा वगैरह लगा रहता है, वो सभी आपको देखते रहते हैं, आपका टाइमिंग काउंट होते रहता है, ठीक। तो इस बात को आप लोग याद रखिएगा, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट। आप लोग टाइमिंग तो ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है, साढ़े सात मिनट आपको फुल टाइमिंग दिया जाएगा। ऐसा नहीं है कोई टाइमिंग, क्योंकि चिप लगा होता है इसमें कोई जो है बेमानी वगैरह होता नहीं है। तो साढ़े सात मिनट आपको टाइम दिया, बस आप चक्कर का ध्यान रखिए कि हाँ हमारा पहला चक्कर हो गया, दूसरा चक्कर हो गया, तीसरा चक्कर हो गया, चौथा चक्कर हो गया। चौथा चक्कर हुआ तो आप लोग को इस पैड पर, मैट पर पैर रखते रहिएगा। हर एक चक्कर पर जो है ना मैट पर पैर रखना ही है, ठीक। मैट पर पैर रखने के बाद आगे जो बना होता है उसमें आपको घेरा में अंदर जाना पड़ता है, ठीक। तो रनिंग के बारे में समझ में आ गया। टाइमिंग बहुत ज़्यादा है, लेकिन सबसे ज़्यादा कैंडिडेट इसी कारण फेल होते हैं कि दो ही चक्कर मारते हैं, तीन ही चक्कर मारते हैं और उनको लगता है कि हम मार दिए हैं चार चक्कर, हमारा रेस कंप्लीट हुई। देखिए ये गलती आप लोग को नहीं करना है, ठीक। इसके बाद जो है आप लोग को रनिंग आपका जब आप लोग कंप्लीट कर लीजिएगा तो आपको बैठा दिया जाएगा और उसके बाद तुरंत थोड़ी देर बाद एकदम ज़्यादा से पाँच से पाँच मिनट में ही आपका जो है रिजल्ट आ जाएगा, बता दिया जाएगा कि कौन कौन डिस्क्वालीफाई है, डिस्क्वाली डिस्क्वालीफाई वाले को जो है बाहर कर दिया जाएगा और आप लोग जो है पास हो जाएंगे। अब आपको जो है हाई जंप पर लिया जाएगा। कहाँ? हाई जंप पर आपको लिया जाएगा। हाई जंप जो है आपके साढ़े तीन फीट आपको हाई जंप मारना है। कितना? साढ़े तीन फीट जो है आपको हाई जंप मारना है। एक रॉड लगे होते हैं इस तरह से, दोनों तरफ रॉड होता है और बीच में पाइप होता है, पाइप, और इधर आपके बालू होते हैं इस तरह बालू, और लाइन बाय लाइन जो है आपके चेस्ट नंबर के अनुसार आपको बुलाया जाएगा। और आप लोग कैसे भी फांगिए, आपको बस केवल पास ही करना है। ऐसा नहीं है कि इसमें नंबर मिलने वाला है, ना ही आपको रनिंग में, ना ही आपको हाई जंप में, ना ही लॉन्ग जंप में, ठीक। तो बस केवल जो है आपको इसमें पार करना है। रनिंग में बस केवल आपको एक चांस मिलने वाला है रनिंग में, और हाई जंप में जो है आपको तीन चांस, कहीं कहीं जो है चार चांस भी दिया जा रहा है। क्या चार चांस भी आपको हाई जंप में दिया जा रहा है। तो बस केवल आप लोग कैसे भी फांगिए, आपको जो है क्वालिफाई करना है। बस क्या होना चाहिए, जो पाइप जो लगा होता है उसको गिराना नहीं है, उसको गिराना नहीं है। अगर आपको गिरा देते हैं तो फिर आपको साइड में बैठा दिया जाएगा, ठीक। और तीन बार आपको चांस दिया जाएगा, तीन बार में आप लोग नहीं फानते हैं, तीन से चार बार नहीं कर पाते हैं तो आपको यहाँ पर डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। इसके बाद रनिंग के दस, दस मिनट, दस से पंद्रह मिनट में ही आपको हाई जंप पर ले जाए, ले जाया जाएगा। हाई जंप के बाद अब आता है आपका प्रोसेस लॉन्ग जंप का। लॉन्ग जंप, लॉन्ग जंप में क्या होता है, आपको ग्यारह फीट आपको लॉन्ग जंप करना है। लॉन्ग जंप देखिए इसमें क्या होता है, बहुत आसान है, लेकिन देखिए क्या किस कारण से कैंडिडेट फेल होते हैं। देखिए यहाँ पर जो है एक लाइन खींचा होता है और मान लीजिए कि ये ग्यारह फीट है, ये, ये जो लाइन खींचा हुआ है, आप लोग इधर से रनिंग करके आए, अगर इस लाइन पर आपका पैर पड़ गया, इस लाइन पर पैर पड़ा और यहाँ पर आप लोग पार किए, लॉन्ग जंप किए, तो, तो आप जो है डिस्क्वालीफाई हो जाइएगा। आपको क्या करना है, इस लाइन के, इस लाइन पर पैर ही नहीं रखना है, इस लाइन पर पैर नहीं रखना है। आपको ये लाइन से थोड़ा सा पहले ही तीन चार इंच जो है पहले पैर रखना है और जंप मारना है। जंप मारने के साथ जब यह कूदिएगा तो आपको ये लाइन भी टच नहीं करना है। ये वाला जो लाइन है, ये वाला जो लाइन देख रहे हैं, ये जो लाइन आप खींचा होता है, इस लाइन पर भी जो है आपको टच नहीं करना है, कूदना है और इस लाइन पर टच भी नहीं करना है। ये नहीं होता है कि पैर आगे गया और हाथ पीछे टच हो गया, तब भी आपको डिस्क्वालीफाई डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर आपको लाइन टच नहीं करना है। जब आप लोग लॉन्ग जंप भी कीजिएगा तो यहाँ पर भी आपको लाइन जो है टच नहीं करना है। सिंपल से आपको जो है लाइन के पहले से आपको जंप करना है और लाइन के यहाँ बाद पर आपको जंप करना है। तीन चांस इस पर भी आपको मिलने वाला है। अब जो लोग नहीं कर पाते हैं तीन चांस में, उसको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाता है। यहाँ, यहाँ के बाद आप लोग को जो है लाइन में बैठा दिया जाता है। लाइन में बैठाने के बाद आप लोग का क्या होगा, अब हाइट और चेस्ट मेजरमेंट होने वाला है। देखिए हाइट और चेस्ट जो है यहाँ पर बहुत अच्छे तरीके से मेजरमेंट किया जा रहा है। देखिए itbp का जो प्रोसेस है भर्ती कराने का, ये बहुत अच्छा है, सबसे बेस्ट हमको इसका लगा। अभी तक आप लोग भी जाइएगा तो सबसे बेस्ट लगेगा। इतने अच्छे तरीके से साफ़ सुथरे से आपका भर्ती हो रहा है, फिजिकल होगा ना कि आपको बता नहीं सकते, बहुत अच्छे तरीके से होगा, कोई इसमें धांधली वगैरह भी नहीं होगा आपके फिजिकल में। और हाइट हो या चेस्ट हो, इसमें भी आपको जो है अच्छे तरीके से मेजरमेंट होगा। ठीक, अब देखिए हाइट में आप लोग जाते हैं, हाइट में जाते हैं तो यहाँ देखिए आपका डिजिटल वाला हाइट लगा हुआ है। हाइट भी आपका डिजिटल, डिजिटल मशीन से होगा और चेस्ट भी मेजरमेंट होने वाला है। आप लोग ऐसा पहली भर्ती होगा जिसमें आप लोग जो है देखने वाले हैं कि हाइट जो मेजरमेंट होने वाला है आपका, वो केवल जो है आपके डिजिटल, डिजिटल होगा। इसमें जो है आपका कोई बेमानी नहीं होता है, जो आपका हाइट होगा वो आपके एक्चुअल वहाँ पर मीटर पर दिखा दिया जाएगा। तो हाइट पहले हा, हा, हाइट पर आपको ले जाया जाएगा। यहाँ पर खड़ा करते ही ऊपर से ये जो होता है लगाने वाला, वो आपके सर पे लगाया जाएगा। जैसे ही आपके सर पे लगाया जाएगा, यहाँ साइड में डिस्प्ले होता है, वहाँ पर लिखा जाता है आपका हाइट इतना है। ठीक, आपका हाइट जो है कितना है आपको बता दिया जाता है। वैसे इसमें 165 सेंटीमीटर ही आपके हाइट खोजे जा रहे हैं, तो कुछ ज़्यादा नहीं, सभी का आपका हो जाएगा। ठीक, डिजिटल टाइप का होगा। और चेस्ट की बात करें तो चेस्ट भी जो है आपके एक बेल्ट होता है, एक बेल्ट टाइप का होता है, ऐसे आपके चेस्ट में लगाया जाएगा और सामने से इसमें चिपका दिया जाता है। और चिपकाने के बाद नॉर्मल में आपको होना चाहिए, नॉर्मल, नॉर्मल चेस्ट है। और फिर उसके बाद फुल आने के बाद अगर ये जितना होगा आपके यहाँ पर मीटर में जो है यहाँ पर डिस्प्ले पर शो हो जाता है। हाइट भी और चेस्ट भी दोनों भी जो है आपके मशीन से होने वाले हैं। ठीक, और दोनों जो है यहाँ पर आपके शो हो जाते हैं। ठीक, ऐसा नहीं है कि थोड़ा सा एक पॉइंट भी हाइट आपका कम रहेगा ना तो वहाँ पर हो जाएगा। और चेस्ट में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर आपका चेस्ट अच्छा है तो कोई प्रॉब्लम होने वाला नहीं है। थोड़ा सा ऊपर नीचे भी रहेगा एक दो सेंटीमीटर तो वो लोग जो है आपको पास कर देंगे, ऐसा नहीं कि आपको फेल कर दिया जाएगा। बिल्कुल बोले ना शुरू में बिल्कुल अच्छे तरीके से हो रहा है। तो हाइट और चेस्ट भी जो है आपका जो है होने वाला है इसी तरीके से। ठीक, इसके बाद जो भी पास हो जाएंगे उसको साइड में बैठा दिया जाएगा। ठीक, अब जो फेल हो जाएंगे उसको जो है रिजेक्शन रिजेक्ट कर दिया जाएगा। यहाँ के बाद आप लोगों का क्या होता है, यहाँ तक आपका हो गया, आपका रनिंग हो गया, हाई जंप हो गया, लॉन्ग जंप हो गया, हाइट हो गया, चेस्ट हो गया। अब आपको बैठा दिया जाएगा। ये सबसे आपका लास्ट प्रोसेस होने वाला है। इस लास्ट प्रोसेस में जो आपका वहाँ पर आपके वेरिफिकेशन करेंगे, आपको साइन करना पड़ेगा, हर एक जगह आपको साइन करना है। रनिंग करने के बाद भी आपको साइन करना पड़ेगा, दो तीन जगह वहाँ पर आपको लिखा होगा टाइमिंग वगैरह सब आपको देखने को मिल जाएगा कि आपका टाइमिंग कितना था, आप लोग कितने टाइमिंग में जो है आपने रनिंग किया। उसके बाद जो है आपको सबसे लास्ट में एक स्लिप दिया जाएगा, जो आपका एडमिट कार्ड था ना, एडमिट कार्ड पर आपको लिख दिया जाएगा क्वालिफाइड, क्वालिफाइड आपका लिख दिया जाएगा। आपके यहाँ चेस्ट नंबर होगा, चेस्ट नंबर जो आपका था वो रहेगा, और यहाँ पर आपके कमांडेंट, कमांडेंट सर के वहाँ पर सिग्नेचर होंगे और आपको वहाँ पर क्वालिफाई लिख दिया जाएगा एडमिट कार्ड पर। और यही आपका जो है क्वालिफाइड वाला हो गया, आपको स्लिप मिल जाएगा क्वालिफाइड का। यहाँ पर आपको क्वालिफाइड का स्लिप भी मिलने वाला है, आपके एडमिट कार्ड पर ही जो है मोहर मार दिया जाएगा, क्वालिफाइड का मोहर मार दिया जाएगा। जैसा कि आप लोग जो है यहाँ पर देख, देख सकते हैं, यहाँ पर देख रहे हैं ना, इस टाइप का आपको जो है मिलने वाला है, इस टाइप का आपको मिलने वाला है, इस टाइप का आपको जो है मिलने वाला है। एडमिट कार्ड पर ही जो है आपको जहाँ P H T, P H T है ना, वहीं पर आपका मोहर मार दिया जाएगा क्वालिफाइड का और सिग्नेचर कर दिया जाएगा। तो ये आपको क्वालिफाइड का मिल गया, और जो डिस्क्वालीफाई होंगे उसको डिस्क्वालीफाई वाला रिजेक्शन मिल जाएगा और आपको जो है पास वाला मिल जाएगा। तो टोटल बात आप लोगों को समझ में आ गया है कि किस तरह से आपका रनिंग होने वाला है। साढ़े सात मिनट मिलने वाला है, high jump, long jump, height, chest और आपके डॉक्यूमेंट, डॉक-, डॉक्यूमेंट के बारे में आप लोगों को बताना भूल गए। देखिए डॉक्यूमेंट के बारे में बता दें, डॉक्यूमेंट यहाँ पर आपके एडमिट कार्ड में देख सकते हैं कि पीईटी पीएचटी लिखा हुआ है, यानी कि डॉक्यूमेंट में आपके उतना ज़्यादा चेक होने वाला नहीं है। बस आप लोग जो है अपना एडमिट कार्ड ले जाएगा, एप्लीकेशन, एप्लीकेशन फॉर्म ले जाएगा, एक टेंथ का मार्कशीट ले जाएगा, आइडेंटिटी प्रूफ में आप आधार कार्ड ले जाना है। अगर आप लोग, अ, ओबीसी, एससी, एसटी इन सभी से भरे होंगे तो आपको जो है कास्ट सर्टिफिकेट लेके जाना है। इसके अलावा आप लोगों को कुछ लेकर नहीं जाना है, ना ही आपको रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट जो निवास प्रमाण पत्र बोलते हैं ये सब नहीं लेकर जाना है। साथ में साथ आप लोग जो है ट्वेल्थ का भी मार्कशीट लेकर जरूर जाइएगा, ट्वेल्थ, टेंथ ट्वेल्थ का आप लोग लेकर जाइएगा, साथ में आप लोग रख लीजिएगा। बाकी इसके अलावा कुछ होने वाला नहीं है, क्योंकि आप लोग देख सकते हैं इसमें केवल पीईटी पीएचटी होने वाला है, फिर उसके बाद रिटर्न होगा, टाइपिंग होगा, तब आपका डॉक्यूमेंटेशन अच्छे तरीके से होगा। आप लोग जब एडमिट का डाउनलोड कर रहे होंगे तो आप लोग को वेबसाइट पर टोटल लिखा हुआ है क्या क्या प्रोसेस होने वाला है, ठीक। जब आप लोग पास कर लीजिएगा तो आप लोग को वेबसाइट पर भी शो होने लगेगा आपके क्वालिफाइड पीईटी पीएचटी, ठीक। तो डॉक्यूमेंट में ज़्यादा आपको कुछ होने वाला नहीं, क्योंकि यहाँ पर आपका पीईटी पीएचटी होने वाला डॉक्यूमेंटेशन है। डॉक्यूमेंटेशन में बस थोड़ा मोड़ा जो आप लोग बताएं वही लेके जाइएगा, कुछ ज़्यादा लेकर जाना नहीं है, ठीक। टोटल बात आप लोग को समझ में आ गया। कोई प्रॉब्लम हो इससे रिलेटेड तो आप लोग हमसे पूछ सकते हैं, क्योंकि हम जो है फिजिकल देकर आए हैं, तो आप लोग को अच्छे तरीके से हम जो भी हुआ हम आप लोग को समझाने की कोशिश किया, आप लोग को समझ में आ ही गया होगा। कोई प्रॉब्लम हो, कुछ समझ में नहीं आया होगा, इसके बावजूद थोड़ा सा भी कुछ डाउट बच गया हो तो आप लोग हमें कमेंट कर कर जो है पूछ सकते हैं। अगर कमेंट में आपको रिप्लाई नहीं मिलता है, रिप्लाई तो हम देने की कोशिश करेंगे, यहाँ पर सॉल्व नहीं हो पाता है तो आप लोग हमें Telegram Group में ज्वाइन हो सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, वहाँ पर आप लोग ज्वाइन होइए, पूछिए, जो भी डाउट हो हम आप लोगों को क्लियर जरूर करेंगे। चलिए आप लोग से मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, इसको अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।